और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इससे पहले पबजी को बैन किया गया था क्योंकि पबजी बहुत ज़्यादा पॉपुलर गेम हो चुका था। दोस्तों पबजी के बाद अब free fire पॉपुलर गेम हो गया था, इसलिए free fire को भी बैन कर दिया गया है। दोस्तों free fire को बैन कराने में मैंने देखा कि पबजी का बहुत बड़ा हाथ है। तो आइए जानते हैं पबजी का हाथ कैसे है इसके अंदर, free fire को बैन कराने के अंदर। दोस्तों लगभग बात दो महीने पहले की है, 2021 की बात है, जब पबजी डेवलपर क्रिप्टोन ने garena free fire के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था। कोरिया डेवलपर क्रिप्टोन ने आरोप लगाया था कि free fire ने हमारे पबजी गेम की डिज़ाइन या ग्राफिक को कॉपी किया है, यहाँ तक कि तत्वों की नकल भी की है, कॉपीराइट का आरोप लगाया था। यहाँ तक कि क्रिप्टोन ने गूगल एप्पल पर भी अलग अलग मुकदमा दर्ज किया है। यहाँ तक कि यूट्यूब का भी नाम इसके अंदर लिया गया है। यूट्यूब का नाम इसलिए लिया गया था क्योंकि स्ट्रीमर को free fire को यूट्यूब पर स्ट्रीम करने की अनुमति नहीं दी थी। क्रिप्टोन ने बताया कि free fire और free fire मैक्स ने पबजी के बैटल ग्राउंड के कई पहलुओं की नकल की गई है। जैसे कि जानते हैं कौन कौन से पहलू इसके अंदर हैं। पहला, गेम की opening air dropping feature. Number दो, गेम स्ट्रेचर और प्ले। हथियार चाहे आप उसमें गन ले लीजिए, वस्तुएं, कवच, स्थान, रंग और अन्य सामग्री ले लीजिए। कई बिंदु पर हालांकि ज्ञात नहीं किया गया कि इन कारणों की वजह से गेम को प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। Garena free fire max play store पर अभी भी अवेलेबल है, पर पता नहीं है कब तक रहेगा, इसको भी बैन हो सकता है या नहीं हो सकता, इस बारे में अगली वीडियो में बताऊंगा आपको। दोस्तों जहां तक कि भारत सरकार ने खुलासा किया है, भारत सरकार द्वारा 2020 में राष्ट्रीय सुरक्षा उपयोगकर्ता की गोपनीयता से संबंधित चिंताओं पर pubg mobile India पर प्रतिबंध लगाया गया था। पबजी के बाद free fire सबसे ज़्यादा लोकप्रिय गेम हो गया था, सबसे ज़्यादा डाउनलोड किए जाने वाला ऐप के रूप में यह उभरा था। दोस्तों इसके बाद 2021 के अंतर्गत free fire 26% लोग इंडिया में खेलते थे। free fire 100% 26% लोग इंडिया में free fire खेलते थे और 12% लोग खेलते थे ब्राज़ील में। दोस्तों मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि free fire को वापस कब लाया जाएगा और free fire वापस कैसे आएगा, और ये बताऊंगा कि आप अपना गुस्सा कैसे निकाल सकते हैं free fire बैन होने पर। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर अवश्य करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि नई वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, जय भारत, लव you दोस्तों।